हलो फ्रेंड्स आज हम लोग स्कुरो ट्राक जीपीएस ट्राकर के इंस्टॉलेशन करेंगे स्टॉप डिजायर जिसमें पुश्ट बटन है इंजन कट आफ वाला फीचर लगाना है इस गाड़े में इंस्टॉलेशन करना है लेकिन इसमें पुश्ट आट स्टॉप बटन दिया हुआ है और इसमें इंजन किल वाला फंक्शन भी लगाना है तो इसके लिए हम लोग पहले बूनेट को खोलते हैं इस जगह पर आपके लिफ्ट साइड में फ्यूज बॉक्स है यहीं पर हमें सब तरह का वाइरिंग मिलेगा यहां पर यह फ्यूज देख सकते हैं सेकंड नंबर इसको निकातार होता है उसमें इस तरह का मैंने क्लिप लगा दिया है इसको दोनों साइड लगा देना यहां पर इस तरह से यह फ्यूज अटाक है यहां पर सीरीज बना लिए अपने 12 वोल्ट रिले को अब यह जो है आपका यहां से हमें इग्निशन लाइन मिलेगा दिवाइस के लिए यह ग्रेकलर्टी ज़वाएट वाइट वाला में डिवाइस का इग्निशन लाइन लगा अधी जो औरेंज वाइर है ताकि इससे इंजन ओन आउप का अफू सिगनल में देगा और यह जो साथ वाल लिखावा है यलो कलर का है उसमें हम लोग डारेक लाइन आ रहा है बैटरी का तो रेड वाइर जो है डिवाइस का इंटीनिव पावर लाइन के लिए और यह रिल कि अधिवाइस का जो ब्लैक अलव आयर था बैटरी के नेगेटिब में कनेट करते हैं तो अब वाइरिंग होगा पूरा कंपलेट सरसे देख सकते हैं कि यह रहा डिवाइस इसको इस वाइर से कनेट करके इसको इसको अनलाइन होगा इसमें अब यह और यह एकिस छेक करते हैं कि काम कर रहा है कि नेगेश इत जैनलों और आं भावर मेंजह इछ इंजन हो गया अब आप आजए वोगेंगे इंजेना ओगोगे तुलेस्टाट्रेज एस फिरो ट्रक चा अपकलीकेशन इसको खोलना हैं कि इस फिरोटो का अप्लिकेशन इसको पैन करना है मैं वेट देख सकते हैं लोकेशन आ गए गाड़ी का तरी फिर अच्य जाकर है अब गाड़ी को कर देखना है यहां पर क्लिक किये है निचन में लोक क्रणा दो लॉक्ड है श्रय घ्रिशन को ल्थिए दो Prof Gold कें टिफ विखनी दया है यह जाकर है रहुंत ट्पासवट मिखकें है श्रय दोलासți कमांड एक्सेक्यूटेट सेक्सफुली देखिए यह लॉक कर दिया है अधी देख सकते हैं आपका इंजिन आफ हो गया है अब इसी तरह से हम लोग फिर से अप्लिकेशन में जाता है इंजिन अनलोक में क्लिक करेंगे यह पासवर्ट दे दिया है इंजिन अनलोक कर देखिए एक्सेक्यूटेट सेक्सेस्फुली आगया आप देख सकते हैं यहाँ पर इंजिन आफ है यह आँ अगया स्टार्ट करें गाड़ी को यह देखिए आपका इंजिन चालू हो गया इसी तरह सक्सेस्फुली अपने इंस्टॉल हो गया तो यह सक्सेस्फुली हमारे इंजिन अनौफ पुश्टाट स्टॉप बटन के साथ इंस्टॉलेशन हो गया झालू हो गया